नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में बदलने वाला मौसम सबसे बड़ा खतरा जो है दोस्तों बनकर मंडरा रहा है। ऐसे में मेरा मुर्गी पालक भाई परेशान है, तकलीफ में है, वह सोच रहा है और पूछ रहा है कि बदलने वाले मौसम के माध्यम से आने वाली दिक्कतों को मैं दूर कैसे करूं, क्योंकि किसी के पास दो चार मुर्गियां है तो किसी के पास दस बीस है। ऐसे में फिर बहुत बड़े डोसेज जिसमें लासोटा, गंबोरा, ब्रोटान, वाइमेरॉल इतनी लाने की उनकी कुवत नहीं है। फिर ऐसे में करे तो क्या करे, मुर्गी को बचाना है और हमारे फार्म को आगे लेकर बढ़ना है। फिर ऐसे में दोस्तों जद्दोजहद तो करनी पड़ती है, छोटी-छोटी जानकारियों को इकट्ठा करना पड़ता है और आपका यह भाई आपको मुश्किलों में कैसा वहां पर रहने देगा दोस्तों, क्योंकि जब मुश्किल आती है तो हमें वहां पर उस मुश्किल को दूर करने के लिए पूरा प्रयास करना पड़ता है। इसी दरमियान दोस्तों जैसे ही आपका मैसेज आया कि बदलने वाले मौसम के कारणवश हमारे मुर्गी पालन के फार्म पर अनगिनत दिक्कतों का सामना हमें करना पड़ रहा है और ऐसे में हमारे पास इतने पैसे भी नहीं है कि जिससे हम मेडिसिन खरीद पाए। फिर ऐसे में दोस्तों एक नायाब तरकीब जो हमारे पुराने व्यक्तियों ने वहां पर ढूंढ कर निकाली थी, अगर उसका इस्तेमाल करोगे तो 100% मुर्गी पालन के फार्म पर आने वाली दिक्कतों को बहुत बड़े पैमाने पर कम करने में सफल हो पाओगे। करना क्या है, करना कैसे है, कब और कैसे करते हुए कौन सी बातों को याद और ध्यान में रखना है, यह बताने वाला यह वीडियो है दोस्तों कि जो आपको सफलता की उस ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए दोस्तों पूरा प्रयास करेगा। और कभी भी दोस्तों एक बात सोचिए कि कुछ भी दिक्कत आएगी तो आपका यह भाई आपके सामने सॉल्यूशन लेकर हाजिर होता रहेगा। यह सॉल्यूशन दोस्तों इसके दरमियान आप तक पहुंचा रहा हूं, इसलिए दोस्तों वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद अगर आ जाए तो जरूर लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाइयों से और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य कृपया मानते हो तो Subscribe जरूर कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो दोस्तों आपत्ति कहां से आई है? तो दोस्तों उससे पहले देखना पड़ेगा कि बदनी और दोस्तों जिस्मी बनावट में हमारी मुर्गियां किस तरह से आमना सामना करती है इस बदलने वाले मौसम का। दोस्तों मुर्गियों के अगर हम शरीर का पूरी रचना देख ले तो मुर्गियों का शरीर इस बनावट का होता है कि जो ठंडे किस्म और जिस्म का होता है। ऐसे में दोस्तों जिस तरह से आदमी सर्दियों के मौसम में वहां पर अपने शरीर में गर्मी को तैयार कर पा सकता है और साथ ही में बहुत ज्यादा गर्मी हो जाए तो धूप के इस मौसम में अप्रैल अप्रैल और मई माह में दोस्तों पसीना अपने आप आ जाता है और हमारा टेम्परेचर कंट्रोल हो जाता है। लेकिन ऐसी लग्जरी, ऐसी फैसिलिटी मुर्गियों के शरीर में नहीं होती है। मुर्गियों के मुर्गियों के शरीर का सिंपल फंडा होता है, गर्मी आती है, गर्मी बढ़ती है शरीर में, बाहरी वातावरण में सर्दी बढ़ती है तो तापमान घटने लगता है। इसी कारणवश दोस्तों जब तक मुर्गी को वहां पर सहने के लिए सक्षमता है तब तक सह पाती है, लेकिन अगर बहुत ही सहते सहते दिमाग के ऊपर चला जाए तो वो अपनी जान भी छोड़ देती है। एक मरने वाली मुर्गी दोस्तों हमारा चार पांच सौ का नुकसान नहीं करती है, सिर्फ वो तो नुकसान करती है हमारे पूरे वहां पर सपनों का। हमने जो सपने मुर्गी पालन के फार्म से आगे बढ़ने के लिए सोचे थे, देखे थे, जाने थे, परखे थे, उनको वहां पर बहुत बड़ा छेद होने की संभावना होती है। इसीलिए दोस्तों इस समस्या को कैसे हम छुटकारा पाए, किस तरह से निजात पाए, इसीलिए मैं वीडियो पेश कर रहा हूं। प्रस्तुत वीडियो अगर देख लेते और उस माध्यम से अगर आप यहां पर जो है दोस्तों इस्तेमाल कर लेते हो इस विधि का, तो 100% सफलता आपके पैर चूमेगी। तो कैसे देखिए, बहुत आसान तरीका है दोस्तों। हमारे पुराने लोगों ने यानी पुरखों ने बताया है कि अगर आप गुड़ पानी का इस्तेमाल करते हो तो दुनिया की कोई भी बीमारी आपको आधे से ज्यादा खत्म करने में कामयाबी वहां पर जो है दोस्तों प्राप्त होती है। जब दोस्तों 2019-20 की बात है, कोरोना का महाप्रलय हमारे यहां पर आया था, तो इसी गुड़ पानी ने हमें बचाया था। दोस्तों टीके तो आए थे, मैं नहीं कहता कि नहीं आए थे, लेकिन दोस्तों गुड़ पानी ने हमारे शरीर में बीमारियों के खिलाफ लड़ने की एक ऐसी क्षमता तैयार कर दी थी दोस्तों कि जिसकी वजह से मॉर्टिलिटी रेट दुनिया की तुलना में बहुत ही ज्यादा हमारा कम था। ऐसे में दोस्तों यही गुड़ पानी आपके लिए संजीवनी बूटी का काम करेगी। लेकिन कैसे देख लीजिए दोस्तों, क्या आपको पता है कि आयुर्वेद कहता है कि शरीर के अंदर अगर गर्मी ज्यादा हो, अगर वह गर्मी वहां पर ईमानदारी की हो, यानी कि आप कहोगे कि जो जुकाम आता है वो गर्मी नहीं, शरीर के अंदर एक ऐसी ऊर्जा, ऐसी गर्मी कि जो आने वाले हर बैक्टीरियल इंफेक्शन यानी जीवाणु को, जीवाणु को, हर वायरल इंफेक्शन यानी विषाणु को वहां पर खत्म कर पाए। और ऐसे खत्म करने की अगर ताकत किसी में हो तो वह है दोस्तों गुड़ में। अगर गुड़ का इस्तेमाल सही तरीके से सही मात्रा में करोगे तो दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी बीमारी आपके फार्म से जो है दोस्तों दो हाथ दूर ही रहेगी। दोस्तों गुड़ पानी का इस्तेमाल कैसे करना है, क्या हो सकते हैं फायदे और गुड़ पानी इतना महत्वपूर्ण क्यों है दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में, देखते हैं। दोस्तों गुड़ पानी, हाँ दोस्तों गुड़ एक ऐसा पदार्थ दोस्तों कि जिसका इस्तेमाल करने से शरीर में ऐसी ऊर्जा संचारित हो जाती है कि जिससे बैक्टीरिया और साथ ही में वायरस का बहुत ही ज्यादा हम वहां पर खात्मा कर पाने में सफल हो सकते हैं। हमें करना क्या है, बदलने वाले मौसम में जब मौसम बदलता है, दोपहर में आपको बहुत ज्यादा गर्मी और रात के वक्त ठंड दिखाई देती है, या कौन सा भी मौसम जब करवट लेता है तो ऐसे मौसम में मुर्गी असहज महसूस करती है। लेकिन अगर उसको बचाना होगा तो दोस्तों गुड़ पानी का सही समय पर और समय समय पर इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप सही तरह का गुड़ लाते हो, अगर वह गुड़ ऑर्गेनिक होता है, सही मात्रा का होता है, तो ऐसा एक, एक किलो गुड़ आपको लाना है, एक लीटर शुद्ध पानी लेना है और दोस्तों उसमें सिर्फ 100 ग्राम गुड़ मिक्स करना है। आपके मुर्गी पालन के फार्म में आपकी मुर्गियां, मुर्गियों के बच्चे जितना पानी पीते हैं पहले देख लीजिए। ड्रिंकर में अगर 5 लीटर पानी वह पी लेती है तो 500 ग्राम गुड़ मिक्स कीजिए, 1 लीटर पीते हैं तो 100 ग्राम गुड़ मिक्स कीजिए। बस दोस्तों आपका काम लगभग लगभग वहां पर खत्म हो जाएगा। जैसे ही गुड़ पानी का यह मिश्रण शरीर में प्रवेशित हो जाता है, अपना काम शुरू कर देता है, शरीर के अंदर जीवाणु विषाणु को वहां पर लड़ना शुरू कर देता है, जिसके माध्यम से मैं यह नहीं कहूंगा कि 100% हर बीमारी दूर हो सकती है, लेकिन इतना यहां पर कहूंगा कि बीमारियों का प्रतिशत और बीमारियों की जो वहां पर आने की रफ्तार है उसको हम कम करने में कामयाब हो जाते हैं। ऐसे में दोस्तों हमें गुड़ पानी का इस्तेमाल कैसे और कितना करना चाहिए यह तो आपको समझ में आया, लेकिन इस्तेमाल हफ्ते में कितनी बार करना चाहिए यह समझाता हूं। अगर दोस्तों मौसम बदलने वाला है तो हफ्ते में 3 बार, सर्दी और बरसात का मौसम है तो हफ्ते में 2 बार, और गर्मियों का मौसम है तो हफ्ते में 1 बार, अप्रैल और मई माह में तो 100% इस्तेमाल करना ही नहीं है, क्योंकि इसमें होती है गर्मी, बाहर गर्मी अंदर गर्मी, तो दोस्तों मुर्गी बेवजह वहां पर माटा बीमारी का शिकार हो सकती है। इसलिए दोस्तों आपको एक सिंपल फंडा बताता हूं, बदलने वाले मौसम में आपको वहां पर हफ्ते में 3 बार, सर्दी और बरसात में हफ्ते में 2 बार और गर्मियों में हफ्ते में 1 बार, तेज गर्मी में अप्रैल और मई में इस्तेमाल नहीं करना है। अगर ऐसा इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस आपके फार्म की हो जाएगी और आपका फार्म लाखों का मुनाफा कमाने के लिए दोस्तों आगे बढ़ जाएगा। ये सभी बातें करते हुए दोस्तों, असल में गुड़ पानी का इस्तेमाल करने से हमें कौन-कौन से फायदे हो सकते हैं बतलाता हूं। और साइड इफेक्ट दोस्तों कुछ भी नहीं है अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करते हो और अप्रैल मई माह में इस्तेमाल नहीं करते हो। 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर तापमान चला जाने के बाद गुड़ पानी का इस्तेमाल रोक दीजिए, बस इतनी आपके लिए सलाह है। दोस्तों फायदा नंबर एक, गुड़ पानी के इस्तेमाल से हमारी मुर्गियों की बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ती है। दूसरी बात, अंडों का प्रोडक्शन बढ़ता है। तीसरी बात, मुर्गी तंदुरुस्त हो जाती है। चौथी बात दोस्तों, उस मुर्गी के माध्यम से निकलने वाले चूजे भी तंदुरुस्त निकल जाते हैं। ऐसी अनगिनत यहाँ पर जो संभावनाएं, असीमित संभावनाओं को आप सफलता की कुंजी की तरफ जब नापते हो तो दोस्तों यह गुड़ पानी का इस्तेमाल करना कितना सहायभूत हो सकता है आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से गुड़ पानी का इस्तेमाल करके आप 100% सफल हो सकते हैं। जब कुछ भी आपको सोल्यूशन ना मिले तो बेझिझक INDIAN MURGI PALAN और आपका यह भाई उदय लाड आपको सोल्यूशन देने के लिए तैयार है। दोस्तों आप दिक्कत में मत आइए, क्योंकि आपका चेहरा मुरझा गया तो मुझे भी वहां पर अच्छा नहीं लगता है और मैं खुद को वहां पर जो है ठगा हुआ महसूस करता हूं कि अगर मैं आपकी सेवा करने में कामयाब नहीं हुआ तो दोस्तों मेरा क्या उपयोग है, ऐसा मुझे लगता है। इसलिए दोस्तों यहाँ से आगे मैंने एक नया रास्ता चुन लिया है। उस रास्ते के अनुसार जिनके पास 50-100 मुर्गियां है या इससे ऊपर है या जो बड़ा फार्म तैयार करने की जद्दोजहद में है, उनके लिए मैं मार्गदर्शन का एक नया फॉर्मूला लेकर आया हूं। यहाँ से आगे दोस्तों आपकी पूरी जिम्मेवारी मेरी होगी। दोपहर 3 से 8 तक मार्गदर्शन आपको करता रहूंगा। दोस्तों मार्गदर्शन पाने के लिए सिर्फ आपको क्या करना है, 8421826262 84 21 82 62 62 पर भारतवर्ष के किसी भी कोने से आप हो, आपका नाम और पता लिखवा कर भेजना है दोस्तों। और उसके बाद मुझे एक कॉल करना है 84 21 82 62 62 कि सर मुझे आपसे जुड़ना है, आपके साथ जुड़कर काम करना है। मैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस काम में आमंत्रित ही कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप इस माध्यम से मुझसे मेरे साथ जुड़ सकते हो। अधिक जानकारी के लिए 84 21 82 62 62 पर कॉल कर दीजिए। कौन सी सेवा मिलती है, क्या-क्या जानकारी मिल-, मिलती है, अभी सभी बातें आपको बताऊंगा। आपको जीरो से हीरो बनाने की जिम्मेवारी मेरी और हर आपकी तकलीफ को दूर करने के लिए आप 84 21 82 62 62 पर आपका नाम और पता व्हाट्सएप पर भेज दीजिए, कॉल कीजिए, उसके बाद ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन होने के बाद दोस्तों हमारे यह कंधे आपकी हर जिम्मेवारी को उठाने के लिए तैयार है। अगर आप एक मौका देंगे तो 100% दोस्तों आपकी हर समस्या को हम दूर करके दिखाएंगे। तो दोस्तों यही थी पूरी जानकारी। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के आप दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटे आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो समय समय पर आपको मिलता रहता है। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत।